आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Rajasthan की जो जैप स्कीम है, jan anushasan pakhwada स्कीम, इसको हम समझेंगे इस लेक्चर में। देखिए, ये एक तरीके का कर्फ्यू ही टाइप का है, लेकिन ये थोड़ा सा लिबरल कर्फ्यू है। तो क्या है हम इस लेक्चर में जानेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करो यार, और इंस्टा पे मुझे फॉलो करो। और ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, अभी 15,800 के करीब सब्सक्राइबर हैं, इसी को ही आपको ज्वाइन करना, ये ऑफिशियल है, ठीक है। तो संडे को Rajasthan सरकार ने जैप स्कीम को अनाउंस किया, पब्लिक डिसिप्लिन फोर्टनाइट। तो ये संडे को आया डिसीजन जब राज्य में 10,000 से नए केसेस आए। Rajasthan में भी केसेस आ रहे हैं, यूपी, महाराष्ट्र, एमपी, गुजरात, इन सारे स्टेट्स की तो हालत खराबी है, अब Rajasthan में भी केसेस आ रहे हैं। एक्टिव केसेस आप देख लीजिए लगभग 67,000 के आसपास, और 42 मौतें हुई। That is also the highest. Total death toll जो है 3,151 पहुंच गया। तो ये जो स्कीम है ये कर्फ्यू का एक्सटेंशन है। वीकेंड पे ये स्कीम को चलाया जाएगा। 16 अप्रैल शाम 6 बजे, 16 अप्रैल से लेकर सुबह 5 बजे 19 अप्रैल तक कर्फ्यू लगेगा। सरकार ने लॉकडाउन नहीं बोला है, ध्यान दीजिएगा, ना ही कर्फ्यू है, ये उसके बीच का कुछ है, मिडिल पाथ है ना, ना ही एक्सट्रीम है ना ही बहुत लिबरल है, मिडिल पाथ को अख्तियार किया है यहां पे। चलो, क्या क्या इसमें परमिट होगा ये देखना हमको जरूरी है। सबसे पहले तो सरकारी employ, state and government employ अपनी आईडी लेके जाइएगा, ऐसा नहीं कि लेके निकल गए और उसके बाद आप एम्प्लॉय नहीं निकले तो कार्रवाई की जाएगी। फिर हेल्थ सेक्टर में जितने भी लोग हैं, private hospital, lab, doctors, nursing staff, paramedical, बाकी जितनी भी हेल्थ सर्विसेज है ये परमिट होगी। प्रेग्नेंट वुमेन, पेशेंट्स और जो 45 साल के लोग हैं जिन्होंने वैक्सीनेशन, 45 साल उससे ऊपर के लोग हैं जिन्होंने वैक्सीनेशन में रजिस्टर कर दिया है, उनको भी भेजा जाएगा, ठीक है, मतलब वो भी अलाउड हैं। उसके बाद फिर मंडीज और रेस्टोरेंट को भी अलाउ किया गया है, जिसमें होलसेल और रिटेल शॉप्स आ जाती हैं, किराना स्टोर्स आ जाते हैं, फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आ जाते हैं, डेयरीज आ जाते हैं। हालांकि सिर्फ 5 बजे तक ही शाम को ये खुले रहेंगे, ठीक है। और जो फ्रूट वेंडर्स हैं, रिक्शा हैं, साइकिल्स हैं, ये सब रात के 7 बजे, बजे तक चलेंगे बस। राशन शॉप्स को ओपन किया गया है। किसानों को बिल्कुल परमिट किया गया कि वो मंडीज में जा सकते हैं और अपने क्रॉप्स को बेच सकते हैं। हालांकि उनको वेरीफाई करना पड़ेगा कि वो वाकई में ये करने जा रहे हैं। अब वो वेरीफाई कैसे करेंगे, उनके पास रिसीप्ट होगी ना, जो सेल करेंगे वो एक रसीद मिलती है। फिर प्रोसेस्ड फूड हो गया, स्वीट मीट शॉप्स हो गया, रेस्टोरेंट हो गया, ये रात 8 बजे तक इनकी डिलीवरी जो है वो रहेगी।
फूड प्रिपरेशन और डिस्ट्रीब्यूशन जो है, जो इंदिरा रसोई है ना, वो भी रात के आठ बजे तक चलेगा ताकि कोई भूखा ना रहे। ओके, फिर इंडस्ट्रीज, बैंकिंग और ट्रांसपोर्ट ये भी खुला रहेगा। अब इसमें कंस्ट्रक्शन परमिट किया गया है, एसेंशियल मूवमेंट में कोई रोक टोक नहीं है, cold storage, warehouse services खुली रहेंगी, आईटी सर्विसेज हो गई, टेलीकम्युनिकेशन हो गया, आईटी एनेबल्ड सर्विसेज हो गई, bank, ATM, insurance, everything will be open, railway, metro, airplanes ये सब भी ओपन रहेंगे। ठीक है, हालांकि अगर आपको रेलवे किसी दूसरे स्टेट से आ रहे हैं या अगर आप प्लेन से आ रहे हैं तो आपको आरटीपीसीआर टेस्ट देना पड़ेगा। ढाबास भी ओपन रहेंगे। फिर मिसलेनियस की बात करें, इसमें न्यूज़पेपर वेंडर्स जो हैं they are permitted to distribute the newspaper. Journalist बिल्कुल उनको फ्री छोड़ा गया है। शादियां भी होंगी और लास्ट राइट मतलब अंतिम संस्कार भी करने की इजाजत दी है, लेकिन शादियों में 50 से ज्यादा लोग अलाउ नहीं है और अंतिम संस्कार में 20 से ज्यादा। हालांकि आपको बता दूं मेरे हिसाब से 10 से 20 इसको और कम कर देना चाहिए। अगर किसी का कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स है, आप एडमिट कार्ड लेके जाओ, आपको कोई भी नहीं रोकेगा। एसेंशियल आइटम्स जैसे फार्मास्यूटिकल हो गए, हेल्थ इक्विपमेंट हो गए, ये सब। फिर लेबर जो मनरेगा के, एमजी नरेगा के अंदर काम कर रहे हैं वो, फिर petrol pump, LPG, CNG station सब। अब आप बोलेंगे सर सब कुछ खुला हुआ है, बंदी क्या है? लोग ऐसे नहीं घूम सकते यार, हम लोग ऐसे नहीं घूम सकते। तो आप देख लो बंद क्या रहेगा, बाजार से जो है ये बंद रहेंगी, ठीक है, और नॉन एसेंशियल प्राइवेट ऑफिसेज बंद रहेंगे, स्कूल एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस बंद रहेंगे, बाकी social, political, sports, entertainment, academic, cultural जहां पे भीड़ लग सकती है वो सब, cinema halls, theatres, multiplexes, entertainment park ये सब बंद रहेंगे। वैसे अभी मैंने एक मूवी देखी थी जाके, कॉन्ग वर्सेस गॉडजिला, अभी जब केसेस कम आए थे। स्विमिंग पूल और जिम्स बंद रहेंगे। तो ये सारी चीजें बंद रहेंगी। तो लगभग सेवेंटी, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट चीजें क्लोज हैं, थर्टी परसेंट को अलाउ किया गया है। तो आप देख ही रहे हैं, ये एक बीच का रास्ता निकालने की कोशिश है ताकि इकोनॉमी भी ठप ना हो और सबका काम भी चलता रहे। ये था दोस्तों, आप इस तरीके की स्कीम पूरे देश में क्या करनी चाहिए। देखिए अगर केसेस आएंगे तो डेफिनेटली इसको पूरे देश में लागू करना चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब करो, खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.
Last चीज बस बताना भूल गया, ये स्कीम तीन, मतलब स्कीम क्या, ये जो पूरा चलाया है ये तीन मई तक होगा, मतलब तीन मई 2021 तक इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा।